Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Welcome back to the channel. Guys, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं FUNDAMENTALS OF PARTNERSHIP चैप्टर के best top 20 MCQ questions. Guys, अब से मैंने क्या सोचा है कि जो भी चैप्टर मैं आपको कराऊंगा, जैसे अभी एडमिशन चल रहा है, मैंने आपको ये FUNDAMENTAL OF PARTNERSHIP और गुडविल और CHANGE IN PSR करवा चुका हूँ। तो इनके जैसे ही चैप्टर फिनिश होगा मैं इनके एमसीक्यू क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊँ, ठीक है। और ये जो क्वेश्चंस जो एमसीक्यू में लेकर आया हूँ ये बोर्ड्स में आ चुके हैं और ये बेस्ट क्वेश्चन है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने लिए हैं इसमें। और अगर आप इस वीडियो को देखोगे गाइज एंड तक, तो इतना मैं गारंटी से कह रहा हूँ आपको, एक या दो क्वेश्चन तो आपको पक्का इस चैप्टर से बोर्ड्स में, बोर्ड में मिलने वाला है। तो अब देखिए गाइज कितनी अच्छी वीडियो है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपना फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, features of a partnership firm are, यानी कि हमें बताना है कि इसमें कौन कौन से पार्टनरशिप फर्म के फीचर्स हैं। देखो फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है two or more persons are carrying common business under an agreement. बिल्कुल सही बात है, ये भी हो है, दो या दो से ज़्यादा पर्सन जो है बिजनेस करते हैं एक एग्रीमेंट के अंडर। बी में कहें तो they are sharing profit and losses in the fixed ratio, ये भी सही है। Business is carried by all or any of them acting for all as an agent, तो यानी कि ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी कह रहा है ऑल ऑफ द अबव, तो सारे के सारे फीचर्स जो है पार्टनरशिप फर्म के हैं, तो option number D is our correct answer. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Following are essential elements of a partnership firm except, यानी कि जो चार ऑप्शन मैंने दिए हैं इसमें से कोई एक ऐसा एलिमेंट यह है, ऑप्शन है जो पार्टनरशिप फर्म को बनाने के लिए ज़रूरी नहीं है। ठीक है गाइस, क्वेश्चन समझ लो दोबारा, क्वेश्चन है, कोई चार में से एक ऐसा ऑप्शन है जो पार्टनरशिप फर्म के लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। Option number A at least two percent, भाई ये तो होना चाहिए और ये तो ये नहीं है। There is an agreement between all partners, ये भी सही है, ये भी होना चाहिए, एसेंशियल है। Equal share of profit and losses, ज़रूरी तो नहीं कि प्रॉफिट एंड लॉसेज जो है वो इक्वल ही हो, हो सकता है उन्होंने रेशियो भी डिसाइड कर रखी हो, है ना। तो ये वाला ऑप्शन हमारा क्या गलत लग रहा है, तो इस ये ऑप्शन ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। Option number C is our correct answer. आगे कह रहे हैं which of the following statement is true. Third question है which of the following statement is true. A पढ़ते हैं, a minor can be admitted as a partner.
ठीक है, बी कह रहा है a minor can be admitted as a partner only into the benefits of the partnership. देखो यहाँ पर डिफरेंस समझना, ए कह रहा है कि माइनर जो है एडमिटेड एज अ पार्टनर बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन बी में कह रहा है a minor can be admitted as a partner only into the benefits of the partnership. ठीक है गाइस, अगर आपने पार्टनरशिप एक्ट पढ़ा है, आपकी बुक में दे रखा है, उसमें सेक्शन है कोई, वहाँ पे बता रखा है कि a minor can be admitted as a partner but only into the benefits of the partnership. यानी कि माइनर को एडमिट तो कर सकते हो आप, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पार्टनरशिप की बेनिफिट्स के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी ही हमारा करेक्ट है, सी और डी की जाने की जरूरत नहीं है। तो option number B is correct answer. Fourth question कह रहा है the relation of partner with the firm is that. Partner का फर्म के साथ क्या रिलेशन है? An owner, option B an agent, option C an owner and agent, या ऑप्शन नंबर डी मैनेजर के। अगर आपने डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी, पार्टनरशिप जो है एक रिलेशन है टू और मोर देन टू पर्सनस के बीच, जिसमें जो है जो पार्टनर है बोथ एक्ट कैसे करता है, एजेंट भी और प्रिंसिपल भी। तो ओनर एंड एजेंट, एजेंट जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा करेक्ट आंसर। डी कह रहा है what should be the minimum number of persons to form a partnership. ध्यान से सुनना, कह रहा है minimum number of persons to form a partnership. तो मिनिमम नंबर्स तो यार दो होने चाहिए, ठीक है। आगे क्वेश्चन देखो, number of partners in a partnership firm में भी। अब देखो यहाँ पर कई बच्चे क्वेश्चन गलत कर सकते हैं। क्या है, मैंने क्या लिखा है क्वेश्चन में, number of partners in a partnership firm में बी। क्वेश्चन कह रहा है कि एक पार्टनरशिप फर्म में कितने पार्टनर्स हो सकते हैं, यानी कि वो मैक्सिमम पूछ रहा है। तो मैक्सिमम कितने होंगे, मैक्सिमम टू तो नहीं होते, मिनिमम होते हैं, टेन नहीं है, वन हंड्रेड भी नहीं है, लेकिन जो हमारा पार्टनरशिप एक्ट है नाइनटीन थर्टी टू वो कहता है मैक्सिमम फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ पे आते हैं, liability of partner is. Partner की जो लाइबिलिटी है वो क्या है, लिमिटेड है, अनलिमिटेड है, डिटरमाइंड बाय कोर्ट है, डिटरमाइंड बाय पार्टनरशिप एक्ट। तो ऑप्शन नंबर इसका B unlimited is our correct answer. Eight पे चलते हैं, partnership deed is also called. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो मैंने क्वेश्चन ही इसी तरह के लिए हैं जो ज़्यादा ना ज़्यादा ईजी हो, बिल्कुल ही मतलब सिंपल सिंपल भी ना हो, ना ज़्यादा हार्ड, इसलिए क्वेश्चंस अच्छे क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे। Option number A prospectus, option number B articles of association, option C principle of partnership, option number D articles of partnership. इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। क्यों होगा? देखो गाइस, आर्ट जैसे जिस तरीके से कंपनी का क्या होता है, आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन होते हैं, मेमोरेंडम होता है, उसी तरह पार्टनरशिप डीड को हम आर्टिकल्स ऑफ पार्टनरशिप कह सकते हैं, क्योंकि इसमें पार्टनरशिप से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी जाती है, इसीलिए हम इसे आर्टिकल्स ऑफ पार्टनरशिप कह सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है in the absence of partnership deed, यानी कि जब हमारे पास डीड नहीं है, the interest allowed on partners capital क्या होगा, पार्टनर्स कैपिटल पे कितना इंटरेस्ट अलाउड होगा। तो अगर मैं आपको बताऊं, मैंने आपको जब पार्टनरशिप करवाई थी चैप्टर, तो उसमें ये बताया था अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है तो सिर्फ और कुछ भी ना तो सैलरी मिलती है ना कैपिटल, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना होता है, ठीक है, कोई कमीशन नहीं। तो option number D is our correct answer. Tenth पे कह रहा है in the absence of partnership deed the allowable rate of interest. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया बोर्ड में, इसलिए इसको आप पक्का प्रिपेयर कर लेना कि जब हमारे पास पार्टनरशिप डीड नहीं है तो जो पार्टनर लोन देगा फर्म को उस पर उसे कितना इंटरेस्ट मिलेगा। ऑप्शन ए है six percent simple interest, B है six percent per annum simple interest, C twelve percent, D twelve percent compounded annually. Guys मैंने आपको शायद आपको याद हो तो क्वेश्चन में आपको जो करवा रहा था उसमें आपको बताया था कि six percent per annum market rate पे जो है ये मिलता है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट पे चलते हैं, in the absence of agreement partners are not entitled to, यानी कि जब हमारे पास डीड नहीं होगी तो पार्टनर्स को क्या नहीं मिलेगा। ठीक है गाइस, तो अगर ऑप्शन पढ़ें, ऑप्शन नंबर ए सैलरी, भाई नहीं मिलेगी सैलरी भी, ठीक है, सैलरी नहीं मिलेगी, कमीशन, कमीशन भी नहीं मिलेगा। सी की बात करें इक्वल शेयर इन प्रॉफिट, देखो प्रॉफिट जब डीड ही नहीं है तो प्रॉफिट एंड लॉसेस कैसे बटेंगे, इक्वली तो बटेंगे। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, both A and B. Twelve question, अब यहाँ पर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी मैंने कुछ लिए हैं आपके लिए। On first January 2019 a partner advanced loan of rupees one lakh to the firm, यानी कि एक जनवरी 2019 को एक पार्टनर था, उसने एक लाख रुपए का लोन फर्म को दिया। अब जो है हमारे पास डीड नहीं बनी हुई और इंटरेस्ट ऑन लोन इकतीस मार्च तक कितना मिलेगा, इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस। अभी मैंने आपको समझाया कि अगर डीड हो नहीं हो तो कितना रेट पे मिलता है उसे इंटरेस्ट, छः परसेंट पर अनम। तो छः परसेंट पर अनम पूरे साल का होता है, तो एक लाख का अगर मैं छः परसेंट निकालूँ, देखो एक लाख का छः परसेंट अगर निकालूँ तो कितना आएगा, डायरेक्टली सिंपल सा आ रहा है ये, तो छः हज़ार रुपये आ जाएगा, छः हज़ार रुपये। अब लेकिन हमें अगर उसने लोन कब दिया है, एक जनवरी को दिया है ना, तो जनवरी फरवरी मार्च, तो यानी कि तीन महीने तक फर्म ने उसका लोन यूज़ करा, तो इंटरेस्ट भी उसे कितने महीने का मिलेगा, तीन महीने का। तो छः हज़ार का तीन बटा बारह, तीन महीने का, तीन चौका बारह, तो ये हो जाएगा आपका पंद्रह सौ जो है इसका आंसर हो जाएगा। Option number B is our correct answer. आगे चलते हैं थर्टीन पे। According to profit and loss account the net profit for the year डेढ़ लाख, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का जो प्रॉफिट है वो डेढ़ लाख है। उसके बाद क्या रहा है, ठीक, total interest on partners capital is eighteen thousand, यानी कि पार्टनर्स कैपिटल का टोटल इंटरेस्ट, पार्टनर्स को जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है वो एटीन थाउजेंड है, और IOD interest on partners drawings कितना है, twenty thousand, sorry sorry two thousand, two thousand है। तो net profit as per P and L appropriation account ये हमें बताना है। तो P and L appropriation account अगर मैं बनाऊँ सिंपल सा एक छोटा सा, ठीक है, सबसे पहले क्या लिखते हैं यहाँ पे, by net profit brought down करेंगे, कितना है प्रॉफिट, एक लाख पचास हज़ार का प्रॉफिट, एक लाख पचास हज़ार का प्रॉफिट। उसके बाद इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दो हज़ार, तो इस तरफ आएगा आईओडी भी, आईओडी कितना है हमारा दो हज़ार, और कुछ नहीं है तो टोटली यहीं से ही हो जाएगी। तो एक लाख पचास हज़ार और दो कितना हो जाएगा, एक लाख बावन हज़ार, और एक लाख बावन हज़ार ही यहीं आ जाएगा। और एक लाख बावन हज़ार में से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना देना है, आईओसी जो है हमारा वो देना है एटीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड। तो एक लाख बावन हज़ार में से अगर मैं अट्ठारह हज़ार लेस कर दूंगा तो जो प्रॉफिट निकल के आएगा वो आएगा आपका एक लाख चौंतीस हज़ार, क्योंकि एक लाख बावन में से बीस गए एक बत्तीस, और एक बत्तीस में से प्लस कर दो दो, तो एक लाख चौंतीस हज़ार करेक्ट आंसर होगा। ठीक है गाइस, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। कह रहा है कि net profit of a firm, यानी कि नेट प्रॉफिट जो है वो किसी फर्म का है उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये। Manager is entitled to a commission of ten percent on profits before charging his commission, यानी कि जो मैनेजर को कमीशन देना है वो कितना देना है, दस परसेंट देना है सिंपल। तो उनचास हज़ार पाँच सौ का दस परसेंट, उनचास हज़ार पाँच सौ रुपये का दस परसेंट अगर आप सिंपल निकालोगे, एक मिनट, ये ज़ीरो है, ठीक है, तो ये आपका डायरेक्टली निकल के आ रहा है चार हज़ार नौ सौ पचास, तो option number A correct answer हुआ इसका। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पंद्रहवा क्वेश्चन है, A B and C are partners, तीन पार्टनर है ए बी और सी, उनकी रेशियो दे रखी है five is to three is to two. Before B salary of the of rupees seventeen thousand, firm's profit of rupees nineteen thousand ninety seven thousand. यानी कि तीन पार्टनर की रेशियो दे रखी है five is to three is to two, और बी को सैलरी देने से पहले फर्म का प्रॉफिट था कितना, नाइन्टी सेवन थाउजेंड। उसके बाद कह रहा how much in total B will receive from the firm. तो यानी कि अगर देखो सत्रह हज़ार तो सैलरी मिलेगी, प्रॉफिट कितना था, देखो प्रॉफिट था गाइस हमारा नाइन्टी सेवन थाउजेंड, उसमें से क्या लेस कर दूंगा मैं, सैलरी लेस कर दूंगा, सैलरी कितनी सैलरी लेस करूंगा सेवनटीन थाउजेंड, तो कितना बच जाएगा एट्टी थाउजेंड, तो ये बच जाएगा। और एट्टी थाउजेंड का प्रॉफिट कितना मिलेगा इसे थ्री बाय टेन, क्योंकि देखो रेशियो इसकी कितनी है थ्री बाय टेन है ना, तो इसलिए थ्री बाय टेन इसको, तो ये क्या जीरो से कट गया, ये आ गया आपका चौबीस हज़ार, तो इसको ये मिलेगा प्रॉफिट। चौबीस हज़ार में से प्लस कितना करूँगा सत्रह हज़ार, तो ये प्लस करूँगा, क्यों, क्योंकि इसको सैलरी भी तो मिल रही है। चौबीस और सत्रह अगर प्लस करूँ तो कितना हो रहा है guys, option number D is our correct answer. समझ में आया किस तरीके से करा मैंने, पहले इसका सैलरी तो सत्ता सत्तर सत्रह हज़ार थी और अस्सी हज़ार का प्रॉफिट निकाल दिया। आगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, which accounts are opened when the capitals are fluctuating. मैंने आपको समझा रखा है फ्लक्चुएटिंग और फिक्स्ड कैपिटल। फिक्स्ड कैपिटल में बनते हैं हमारे दो अकाउंट, कौन से, एक होता है पार्टनर्स कैपिटल और एक होता है पार्टनर्स करंट अकाउंट। लेकिन यहाँ बात हो रही की है सिर्फ और सिर्फ फ्लक्चुएटिंग की, तो कौन सा अकाउंट बनेगा, ओनली कैपिटल अकाउंट। सारी की सारी जो भी एंट्रीज हैं किस में जाएगी, कैपिटल अकाउंट्स में। तो सिक्सटीन का आंसर क्या हुआ, ए। नेक्स्ट चलते हैं, कह रहा है if the partners capital account are fixed, यानी कि पार्टनर के कैपिटल अकाउंट फिक्स्ड हैं तो salary payable to partner will be recorded. यानी कि फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट, आप देखो फिक्स्ड है तो यानी कि दो अकाउंट बनेंगे, एक पार्टनर कैपिटल और partner current account. Partners current account में क्या जाएगा, जितने भी salary commission interest and drawing जाते हैं, तो यानी कि पार्टनर्स करंट के कौन से साइड, डेबिट साइड पे बिल्कुल नहीं, on the debit side of partner capital account नहीं, C on the credit side of partners capital account. तो सेवेंटी का क्या आंसर आएगा अपना, सी आंसर आएगा। अगला करते हैं, कह रहा है X and Y are partners in the ratio three is to two, X and Y की दो ratio, कैपिटल जो है देयर कैपिटल्स आर दो लाख एंड एक लाख रेस्पेक्टिवली, दो लाख एक्स की और एक लाख वाई की। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो इन्हें मिलेगा वो आठ परसेंट पर एनम मिलेगा और firm incurred a loss of sixty thousand for the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस। अब आपको बताना है कि कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इन्हें मिलेगा। गाइज ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बहुत। कई बच्चे क्या करेंगे, डायरेक्ट एक लाख का आठ परसेंट निकालेंगे और दो लाख का आठ परसेंट निकाल के ऑप्शन नंबर जो भी इसमें से आ रहा होगा वो टिक कर देंगे। लेकिन अगर मैं आपको बता दूं, फर्म को पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तभी मिलेगा, देखो पार्टनर्स को आईओसी जो है तभी मिलेगा जब प्रॉफिट होगा, ये बात ध्यान रखना। अगर लॉस हुआ तो आईओसी जो है वो नहीं मिलने वाला है, ये ध्यान से समझ लेना। आईओसी जो है लॉस में नहीं मिलेगा आपको। तो यहाँ पर लॉस है तो डायरेक्टली आप क्या करोगे, no interest will be allowed. Option number D is our correct correct answer. आगे करते हैं नाइनटीन क्वेश्चन है, Ajay is a partner in a firm. एक अजय है जो कि पार्टनर है। He withdrew two thousand per month on the last day of every month during the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस। If interest on drawings is charge nine percent per annum, interest on charge will be. अब देखो मैंने आपको जो ये फार्मूला बनता है month left after first drawing, month plus month left after last drawing, ये जो है ये फार्मूला मैंने आपको करवाया भी है, लेकिन मैंने आपको इसकी शॉर्ट ट्रिक करवा रखी है जो आपको इस तरीके से आता है ना कि beginning of month, end of quarter, इस तरीके से अगर आपको डायरेक्टली आपको समझना है तो मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे रखी है और आई बटन में भी दे दूंगा। बिना फॉर्मूले के आपको ट्रिक से आपको समझाइए किस तरीके से करना है। तो अगर मैं यहाँ पे इंटरेस्ट निकालूँ इसका दो हज़ार पर मंथ, यानी कि बारह महीने तक निकालेगा, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कितनी आईओडी अगर मैं निकालूँ तो चौबीस हज़ार तो ये हो जाएगा इसका प्रिंसिपल अमाउंट। चौबीस हज़ार का कितने परसेंट, नौ परसेंट, नौ परसेंट कितने महीने का। अब last day of every month, तो मैंने मिडल में बता रखा है, मिडल में सिक्स रखना है और मंथ है तो मंथ का अगर बिगनिंग में निकाल रहा है तो एक का हाफ कितना होता है वो प्लस कर दोगे बिगनिंग में, अगर एंड में निकाल रहा है तो एक का हाफ कितना होगा पॉइंट फाइव, तो पॉइंट फाइव लेस कर दोगे तो इंटू में आ जाएगा आपका five point five divided by twelve. अब यहाँ से इसको सॉल्व कर लो, ज़ीरो से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तीन तिया नौ, तीन चौका बारह, चार छिक्के चौबीस, तो साठ इंटू तीन कितना हो गया आपका एक सौ अस्सी इंटू फाइव पॉइंट फाइव को मैं पचपन बटा दस भी लिख सकता हूँ। ज़ीरो से zero cancel, fifty five into eighteen यानी कि अट्ठारह को पचपन से मल्टीप्लाई कर दो, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच कम पाँच चार नौ, ज़ीरो नब्बे, ज़ीरो नौ, नौ सौ नब्बे आपका आंसर आएगा इसका। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है। समझ में आया गाइस? वीडियो देख, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख लेना, आई बटन में भी आपको अच्छे से समझ में आएगा। और ट्वेंटी जो क्वेश्चन है वो कह रहे हैं Riya is a partner in a firm. Riya एक पार्टनर है फर्म में। She withdrew six thousand at the end of each quarter during the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार, interest on drawing ten percent per annum. अब देखो एंड ऑफ ईच क्वार्टर है, सबसे पहले बताऊं क्वार्टर कितने महीने का होता है? क्वार्टर होता है थ्री मंथ्स का गाइस, थ्री मंथ्स का क्वार्टर होता है। तो छः हज़ार को, और चार क्वार्टर होते हैं साल में, ठीक है, थ्री मंथ्स का क्वार्टर होता है तो क्वार्टर होते हैं चार, तो छः चौक कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर थाउजेंड, तो आपका प्रिंसिपल अमाउंट आ गया twenty four thousand principal amount into कितने परसेंट, टेन परसेंट। लेकिन अब यहाँ पर कितने महीने का निकलेगा, मैंने आपको बता रखा है मिडल में सिक्स रखना है, सिर्फ और सिर्फ सिक्स उसको सिक्स मंथ वाले को छोड़ के, बाकी मंथली हो, क्वार्टरली हो या फिर हाफ ईयरली हो, इसमें मिडल में हमें छः महीने का लगाना है, एंड में निकालना है। तो देखो क्वार्टर होता है तीन महीने का, तीन महीने का हाफ कितना होता है, थ्री, तीन का हाफ, सिर्फ तीन का हाफ कितना होगा, डेढ़। तो डेढ़ अगर बिगनिंग में है तो डेढ़ प्लस करो छः में, अगर एंड में है तो छः में लेस करो। तो छः में से अगर मैं लेस करूँ डेढ़ तो ये आएगा four point five divided by twelve, zero से ज़ीरो कैंसिल, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, ये हो जाएगा बारह कम बारह, बारह दूनी चौबीस, बीस, बीस को सॉरी बीस कह रहा हूँ, दो सौ, एक मिनट, ज़ीरो ज़ीरो, हाँ तो ये हो जाएगा दो सौ, दो सौ को चार पॉइंट पाँच से आप मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा ज़ीरो ज़ीरो दो पंजे दो चौका आठ और एक नौ, तो नौ सौ रुपये इसका इंटरेस्ट निकल के आ गया। एक मिनट गाइस, स्लाइड ये रही हमारी स्लाइड, ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है गाइस, तो यही थी आज की वीडियो, सारी के सारे मैंने बीस क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, ठीक है, मेरा कंटेंट समझ में आया, कितने बढ़िया एमसीक्यूज़ मैं लेके आया था, तो वीडियो को शेयर करना और चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब कर देना। पूरा कोर्स आपको मिलने वाला है अकाउंटेंसी का। और अगर आपने मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना कितने जवाब आपके सही आए हैं, ठीक है, यानी कि कमेंट बॉक्स में मुझे ये लिख के बताना है ट्वेंटी में से आपने कितना स्कोर करा है, मैं भी देखना चाहता हूँ, ठीक। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अपना एडमिशन ऑफ पार्टनर का नेक्स्ट टॉपिक मैं कराने जाऊँगा आपको। ये वीडियो इंपॉर्टेंट थी। This is end for the today's video. Good bye.